स्वागत है दोस्तों आपका अपने ही YouTube channel I to study team पर। आज का टॉपिक है दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, बिल्कुल यूनिक टॉपिक है। आज का हट के वीडियो बनाने वाली हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, सी के उच्चारण देखने वाले हैं, उच्चारण के नियम देखने वाले हैं दोस्तों कि सी का उच्चारण कब क्या करना चाहिए और कब कहाँ क्या होता है, सही नियम बताने वाली हूँ। ठीक है, तो इसे कैसे पढ़ते हैं और सी को, शी को का कब पढ़ेंगे, सी को शा कब पढ़ेंगे, सी को शक्कर वाला शा कब पढ़ेंगे, सी को चा कब पढ़ेंगे। तो मैं ये नियम आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो इस वीडियो को आपको स्किप नहीं करना है, वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। ठीक है, यदि दोस्तों आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लेना है ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। ठीक है, इसी प्रकार आपको सी का, जी का, एस का, सभी प्रकार टी का उच्चारण कब क्या होता है, इसी प्रकार आपको सभी प्रकार के उच्चारण करवाए जाएंगे। इसी प्रकार आपको यूनिक वीडियो देखने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। ठीक है, सी के उच्चारण में स्टूडेंट्स हों या हम बड़े भी हों, कई लोग जिनको मालूम नहीं होता है वो सी का गलत उच्चारण कर लेते हैं कि सा कहाँ होगा, कहाँ कहाँ होगा, चा कहाँ होगा और सा कहाँ होगा। ठीक है, तो इसमें इस वीडियो को आप लास्ट तक देखते हैं, यदि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो इस प्रकार की कन्फ्यूज़न आपको कभी नहीं होगी। वीडियो को एक बार देख लीजिएगा तो जीवन में कभी नहीं भूल पाएंगे कि सी का उच्चारण कब, कहाँ और कैसे करना चाहिए। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करना है। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, अक्षरों का क्रम बदल जाने से उच्चारण में भेद, किस प्रकार का भेद हो जाता है। तो जैसे कि मैं बिल्कुल आपको डिटेल से बताने वाली हूँ कि आपको किस प्रकार कैसे क्या करना है। ठीक है, तो वीडियो को आपको दो से तीन बार देख लेना है तो आपको अच्छे से याद हो जाएंगे। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, हिंदी में सा आदि कोई भी वर्ण किसी भी प्रकार पड़ा हो उसका उच्चारण एक सा ही रहता है, किंतु अंग्रेजी में ऐसा नहीं है। जैसे कि सेंट, सेंट का कैंट पढ़ते हैं, सी ए एन टी को कैंट पढ़ते हैं। ठीक है, तो सी ई एन टी को सेंट पढ़ते हैं। तो मैं बताने वाली हूँ कि यहाँ पे अपने सी को सा क्यों पढ़ा है, इसमें आपको बताने वाली हूँ आगे, और सी को का क्यों पढ़ा है। कौन सा नियम है कि आपने यहाँ पे का पढ़ा है वही सी है, यहाँ पे सा पढ़ा है और यहाँ पे अपने सा पढ़ा है, यहाँ पे का पढ़ा है। तो ये नियम आपको वीडियो के स्किप नहीं करना है, नहीं तो आपको फिर समझ में नहीं आएगा। इसको पढ़ते हैं, ठीक है, पढ़ा जाएगा। सी ए एन टी को कैंट पढ़ा जाएगा, पढ़ा जाएगा। ऐसे शब्दों के कुछ नियम और उच्चारण दिए गए हैं, ठीक है। तो मैं आपको कुछ नियम बताने वाली हूँ, ज़्यादा नहीं, ओनली तीन से चार नियम बताऊंगी, तो उसमें आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। चलो अब आगे बढ़ते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो, अपन देखने वाले हैं, यहाँ पे देखने वाले हैं कि सी का उच्चारण, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे नियम नंबर वन है, तो सी के उच्चारण हैं सा और का। तो सा कहाँ पढ़ते हैं और कहाँ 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 पढ़ेंगे, सा कहाँ पढ़ेंगे और का कहाँ पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये पहला नियम है इसका। सा सी के बाद, सी के बाद ई आई वाई, सी के बाद ई आई वाई आई तो सी का उच्चारण सा होगा, ठीक है। तो ये आपको पहला नियम है दोस्तों, ये बिल्कुल आपको अच्छे से याद कर लेना है कि सी के बाद, सी के बाद ई आई वाई, तो इसको आपको तीन से चार बार रिपीट करना है। सी के बाद क्या आना चाहिए, ई आई वाई आए तो सी का उच्चारण सा होगा। जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको एग्जाम्पल दिए गए हैं, तो जैसे कि R E C E I V E, तो आर सी के बाद क्या है दोस्तों, ई आई वाई आना चाहिए, तभी सा उच्चारण होगा। तो सी के बाद ई है, ठीक है, सी के बाद ई है तो इसको पढ़ेंगे सा पढ़ेंगे, इस वाली सी का उच्चारण सा होगा, तो इसको पढ़ेंगे रिसीव, रिसीव यानी मतलब होता है प्राप्त करना, ठीक है। तो इसी प्रकार राइस, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो आर आई सी ई राइस, तो आपको कंफ्यूजन होगा यदि आपको नियम पता नहीं है तो कि मैं यहाँ पे सा पढ़ूँ, रा पढ़ूँ, अरे सा पढ़ूँ, का पढ़ूँ या सा पढ़ूँ, क्या पढ़ूँ। तो आपको नियम मालूम है कि सी के बाद E I E I Y, E I Y I तो सी का उच्चारण का सा होगा। तो यहाँ पे सी के बाद ई है तो इसका हो जाएगा राइस, राइस यानी कि चावल, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। मैं आपको पूरे एग्जाम्पल बताती हूँ, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। ये तो नॉर्मल रहता है, राइस तो सभी लोग पढ़ लेते हैं, ये भी पढ़ लेते हैं। अब जैसे कि ये है C by C L O N E, तो इसको सी के बाद बाय दिया गया है, तो आपको ये नियम याद है तो आपको इसको मालूम होगा कि सी के बाद क्या होना चाहिए, ई आई वाई। ये बार बार मैं इसलिए लिखकर बता रही हूँ जिससे कि आपको बार बार आप रिपीट करोगे तो आपको याद रहेगा और भूलोगे नहीं। इस वीडियो को आप अच्छे से याद देख लीजिएगा, दो से तीन बार देख लीजिए, और ये आपको बिल्कुल जैसे कि आप पढ़ते हैं तो आपको ये बच्चों को, या आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं, बच्चों को करवा रहे हैं, तो आपको ये दिन में तीन चार बार रिपीट करवा देना है, तो आपके बच्चे आठ दिन में परफेक्ट याद कर लेंगे, कोई कन्फ्यूजन नहीं रहेगा, पूरी लाइफ में ये सी का उच्चारण कभी गलत उच्चारण नहीं करेंगे, ठीक है।
तो इस प्रकार जैसे कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको C Y C L O N E तो इसको आपको यदि आपको मालूम नहीं है तो आप इसको क्या पढ़ोगे कि इसको सा पढ़ें, का पढ़ें, चा पढ़ें, क्या पढ़ें। यदि आपको नियम याद है सी के बाद बाय ई आई बाय हो तो सा पढ़ेंगे, तो इसको पढ़ेंगे साइक्लोन, साइक्लोन, ठीक है, साइक्लोन। तो ये से वाले सी का मैंने बता दिया और सी के बाद एल हुआ तो क्या पढ़ेंगे ये मैं आपको नेक्स्ट नियम में बताने वाली हूँ, ठीक है। तो साइक्लोन, साइक्लोन का मतलब होता है तूफान, ठीक है। इस प्रकार आप तो सा पड़ा है, नीस, नीस मतलब भतीजी, ठीक है। सी के बाद आई दिया गया, आई सी वाई आई सी, यहाँ पे सा पढ़ा गया, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। सेलिब्रेट, इस प्रकार आप देख सकते हो सी ई, सी के बाद ई दिया गया है इसलिए सा को, सी को सा पढ़ा गया है, सेलिब्रेट यानी कि उत्सव मनाना। यहाँ पे देख सकते हो सी के बाद ई दिया गया है, C E R T I F I C A T E certificate. तो का सी के बाद यहाँ पे का पढ़ा गया है और यहाँ पे सा पढ़ा गया है। यहाँ पे सा क्यों पढ़ा गया है? क्योंकि सी के बाद ई दिया गया है। और मैं ये आगे बताने वाली हूँ कि सी के बाद ए दिया गया है तो वो का, यहाँ पे सा पढ़ा गया है, वही सी को, वही सी को यहाँ पे सा पढ़ा गया, का पढ़ा गया, यहाँ पे सा यहाँ पे का। तो मैं आपको यहाँ पे सा का नियम बता रही हूँ, का का नियम नीचे बताऊंगी तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि यहाँ पे कैट क्यों पढ़ा गया है, सर्टिफिकेट, यहाँ पे केट क्यों पढ़ा गया है, सा का, सी का उच्चारण का क्यों हुआ है, ठीक है। तो इसी प्रकार आप यहाँ पे देख सकते हो सर्कल, सर्कल लिखा हुआ है, सी आई, सी के बाद आई दिया गया है इसलिए यहाँ पे सा पढ़ा गया है, सर्कल मीन्स घेरा, force, F O R C E force, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आए होंगे। मैंने आपको ये बहुत सारे एग्जाम्पल करवा दी, इसलिए करवा दिए हैं कि आपको ये में कभी कोई दिक्कत ना हो। सिनेमा, सिनेमा लिखा है, सी के बाद आई लिखा गया, तो क्या नियम है कि सी के बाद आई ई आई वाई, सी के बाद ई आई वाई हो तो सिनेमा पढ़ा जाता है, यानी कि सिनेमा मतलब चित्रपट, ठीक है। तो ये दिया गया है। अगला एग्जाम्पल है P I E C E piece, piece को यहाँ पे सा पढ़ा गया क्योंकि ये नियम फॉलो हो रहा है। अगला है सेंचुरी, सी के बाद ई दी गई, यहाँ पे ये नियम हो रहा है सा का, तो इसलिए इसको सेंचुरी पढ़ा गया है, ठीक है। यदि आपको टी का उच्चारण का नियम देखना है, जी का देखना है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। I hope आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आ रही हुई दोस्तों, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दें, जिससे कि आपको दोस्तों को भी, आपके दोस्तों को भी हेल्प हो जाएगी। यदि उनको ये कन्फ्यूज़न है तो उनकी ये कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगी, ठीक है। तो अपने दोस्तों के साथ भी ये वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिया करें।
अब अगला क्वेश्चन है, अगला एग्जाम्पल दिया गया है C I T I Z E N S H I P citizenship. C के बाद क्या दिया गया है, ये नियम फॉलो हो रहा है, ई आई वाई आया है, यानी कि आई इसमें आया है तो इसको सा पड़ा है, सिटीजनशिप यानी नागरिकता। ठीक है, मैं ऐसी आशा करती हूँ, उम्मीद है कि मुझे I hope आपको ये सी के बाद ई आई वाई हो तो सा पढ़ते हैं। ये इस प्रकार में इस वाले पहले नियम में किसी भी प्रकार का डाउट नहीं रहा होगा। यदि डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बता सकते हो। ठीक है, यदि आपको किसी भी प्रकार का डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर जाइए और आपको नेक्स्ट वीडियो में उसका डाउट क्लियर कर दिया जाएगा। ठीक है, अब ठीक है, अब अपन देखने वाले हैं सी का सेकंड उच्चारण देखने वाले हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो सी का अपन सेकंड उच्चारण देखने वाले हैं। सी के बाद ए ओ यू के आर टी आदि कोई वर्ण हो तो सी का प्राय सी का उच्चारण का होगा। ठीक है, ऊपर अपन ने सा का उच्चारण देखा था, I hope आपको सा का उच्चारण कब देखना है, जैसे कि मैं यहाँ लिख देती हूँ। सी के बाद क्या होना चाहिए, ई आई और बाय, ये है तो सी का उच्चारण क्या होगा, सी का उच्चारण सा होगा। ठीक है, सी का उच्चारण सा होगा। ठीक है, यदि सी के बाद ई आई और बाय ये हैं तो सी का उच्चारण क्या होगा दोस्तों, सा होगा। अब अपन नेक्स्ट नियम देखने वाले हैं, ये पहला नियम था, अब सेकंड नियम देखने वाले हैं कि सी के बाद क्या होना चाहिए, का कब पढ़ेंगे, का कब पढ़ेंगे, सी के बाद होना चाहिए ए ओ यू, ए ओ यू के आर टी, ये होना चाहिए। ठीक है, सी के बाद क्या क्या होना चाहिए तो आपको तब का पढ़ेंगे, तो इसमें आपको ये कर लेना है। सी के बाद होना चाहिए ए ओ यू के आर टी आते हैं, सी के बाद ए ओ यू के आर टी आते हैं तो उच्चारण का होता है। ठीक है, तो ये आपको कम से कम 10 से 12 बार रिपीट कर लिया आपको तो भूलने जीवन में कभी नहीं भूलोगे कि सी के बाद क्या आता है, ए ओ यू के आर टी आता है तो सी का उच्चारण का होता है। जैसे कि अपन ने ऊपर पढ़ा था सर्टिफिकेट में एक सी को तो सा पढ़ा था, वहाँ पे सा क्यों पढ़ा था कि सी के बाद ई आया था तो ई आई वाई आई सी के बाद तो सा पढ़ते हैं। ओनली आपको कुछ याद नहीं करना है, सिर्फ इतना याद कर लेना है कि कि आपको सी का उच्चारण सा कब होगा और का कब होगा। सा तो आपको जब हो जाए ई बाय ई आई वाई हो और का होगा A O U K R T, A O U K R T, तो यहाँ पे का का उच्चारण होगा। ये मैंने आपको बहुत बार रिवीजन करवा दिया है, बहुत बार रिवाइज करवा दिया है, क्योंकि आपको याद हो जाए। ये दोनों याद होंगे तभी आपको आगे बढ़ पाओगे, नहीं तो दोनों में कंफ्यूज हो जाओगे। ठीक है, ये दोनों में आपको किस प्रकार का डाउट नहीं होगा, डाउट नहीं रहना चाहिए। यदि डाउट है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अब इसके सी के बाद ए ओ यू के आर टी आदि कोई वर्ण आता है तो सी का उच्चारण का होता है। तो इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कि सी ओ टी, तो यहाँ पे अपन कॉट पढ़ें, शॉर्ट पढ़ें, क्या पढ़ें, तो आपको नियम याद है कि सी के बाद ए ओ यू के आर टी, तो सी के बाद ओ आ रहा है तो यहाँ पे का पढ़ेंगे, सा का उच्चारण का हो जाएगा, कॉट, कॉट यानी कि चार पाई। ठीक है, सी के बाद फिर अगला example C A P cap, cap means टोपी, यहाँ पे कपड़ा है। सी ओ डब्ल्यू काऊ, काऊ क्यों पड़ा है, का क्यों पड़ा है, सा क्यों नहीं पड़ा, क्योंकि सी के बाद ओ दी गई है, ई होती तो अपन सा पढ़ते। ठीक है, ये आपको डिफरेंस करके देखना है कि पहले नियम और सेकंड नियम में क्या अंतर है, तभी आप इसको अच्छे से याद कर पाओगे और ज़्यादा समय के लिए याद रख पाओगे। ठीक है, black B A C K black, cock, lock, course, cruel, cruel, custom, ठीक है, डॉग। तो इस प्रकार आपको ये सभी पढ़ लेना है एग्जाम्पल। अब आता है आपका तीसरा नियम आता है। तीसरा नियम दिया गया है कभी कभी सी के बाद ए आई, ए आई या ई ए हो तो सी को श पढ़ते हैं। ठीक है, सी को श पढ़ते हैं। तो जैसे कि सी के बाद सोशल लिखा है, C O C I A, C I A दिया गया है, सी के बाद क्या दिया गया है, ए आई, तो सा पढ़ेंगे। कौन सा वाला सा, शक्कर वाला सा, सोशल, ठीक है, सामाजिक। सी के बाद या सी के बाद ई ए दिया गया हो, ए आई ए दिया गया हो तो भी सा पढ़ेंगे। जैसे कि ocean, C O C E A, C के बाद ओ सी ई ए एन, तो सी के बाद क्या दिया गया है, ई ए दिया गया है, तो यहाँ पे ई ए दिया गया है तो इसको भी सब पढ़ेंगे। ठीक है, सोशल में S O C I A L, social में सी के बाद ए आई दिया गया, या तो ये दिया गया हो या ये दिया गया तो अभी सा पढ़ेंगे, शक्कर वाला सा। ठीक है, तो इस प्रकार आपकी ये जैसे कि जैसे कि इसमें दिया गया है musician, M U S I C I A N, तो म्यूजिशियम। ठीक है, मतलब संगीतकार। तो इस प्रकार आप एक बार और देख लीजिएगा तीनों नियम साथ में। सी के बाद ई आई वाई हो तो सी का उच्चारण सा होता है। अगला है सी के बाद ए ओ यू के आर टी आदि कोई वर्ण आता है तो सी को का पढ़ा जाता है। तो अगला नियम है कभी कभी सी के बाद ए आई दोनों साथ में होना चाहिए, ए आई या ई ए हो तो सी को शा पढ़ते हैं, शक्कर वाला शा। आई होप आपको ये नियम अच्छे से याद हो गए होंगे। तीनों नियम याद करना है तो आपकी सी को पढ़ने में कोई कंफ्यूजन नहीं होगी, कोई गलती नहीं होगी, ठीक है। और इसमें देखने वाले हैं आगे सी का उच्चारण। इसमें अपन देख चुके हैं सी का उच्चारण का कब होता है, श कब होता है और श कब कब होता है। ये शक्कर वाला शाह है, ये वाला शक्कर वाला शाह है और ये सपेरा वाला शाह है। और चा सी का उच्चारण चा कब होगा ये पढ़ने वाले हैं, ठीक है। ठीक है, तो ये पढ़ने वाले हैं सी के उच्चारण, सी का उच्चारण चा कब होगा। तो यहाँ पे मैं बता देती हूँ, सी के बाद, इसमें मैंने लिखा नहीं है, ये आपका चौथा नियम है कि सी के बाद, सी के बाद एच हो, सी के बाद, सी के, ये चौथा नियम है दोस्तों, मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है कि सी को चा कब पढ़ते हैं। सी के बाद इस प्रकार आपको लिख लेना है, सी के बाद एच आई, एच आई तो चा होता है, सी का उच्चारण क्या होगा, चा होगा, सी का उच्चारण चा होगा, सी के बाद एच आएगा। तो जैसे कि एग्जांपल दे दूं मैं कि टॉर्च, एग्जांपल दे दूं torch, T O R C H, torch. तो यहाँ पे चा कब पढ़ेंगे, सी के बाद एच दिया गया है तो इसको पढ़ेंगे टॉर्च, ठीक है। सी के बाद एच दिया गया है तो इसका उच्चारण हो जाएगा टॉर्च, ठीक है, सी का उच्चारण हो जाएगा चा, टॉर्च। और इसी प्रकार और एग्जांपल दूं, ये एक दूसरा एग्जांपल है कि सी को कब पढ़ेंगे, चा कब पढ़ेंगे, chapter, C A P T E R, chapter. तो इसको सी के बाद दिया गया है, एच दिया गया है तो इसको चा पढ़ेंगे, सी को चा पढ़ेंगे, सी को क्या पढ़ेंगे, चा पढ़ेंगे, तो चैप्टर, ठीक है। तो इसी प्रकार बहुत सारे एग्जाम्पल होते हैं, ठीक है, इसी प्रकार बहुत सारे एग्जाम्पल होते हैं। तो आई होप आपको सी के उच्चारण मैंने आपको बता दिए हैं पूरे कि सा का कब पढ़ते हैं, ठीक है, कि सी को श, का, सा, श, चा कब पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसमें बता दिए मैंने आपको चारों, और ये नियम, जो नियम चारों नियम मैंने बताए वो आपको नाइन्टी नाइन परसेंट लागू होते हैं। एक परसेंट कुछ अपवाद भी होते हैं तो वहाँ पर ये नियम लागू नहीं होते, ठीक है। नहीं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ कि मैम ये नियम यहाँ पर नहीं लग रहा, ये नहीं लग रहा। नाइन्टी नाइन परसेंट आपका ये नियम लागू होते हैं चारों के चारों, लेकिन एक परसेंट अपवाद भी होते हैं। अपवाद भी हैं तो आप उन पर विशेष ध्यान दीजिएगा, जो अपवाद रहेंगे वहाँ पर ये नियम लागू नहीं होंगे, ठीक है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छे समझ में आई होगी। इसी प्रकार आपको जी का उच्चारण देखना है, जी का, टी का, एस का, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।